नमस्कार, मैं हूँ स्वाति पारासर और स्वाति की पावन रसोई में आपका बहुत बहुत स्वागत है। और आज बनाने वाले हैं हम मटर पनीर पुलाव। आपने मटर पनीर की सब्ज़ी बहुत खाई होगी, कई तरह की सब्ज़ियाँ खाई होंगी मटर पनीर की, लेकिन ये जो सब पुलाव बन रहा है ना, ये बिल्कुल स्पेशल बनेगा और बहुत ही टेस्टी बनेगा। जैसे आप शादी पार्टी में खाते हैं ना, बिल्कुल वैसा ही बनेगा और एकदम खिला हुआ बनेगा। तो इसे ज़रूर बनाइए। और ठंड में एकदम नया नया ताज़ी ताज़ी मटर आ रही है, ताज़ी मटर आ रही है, एकदम हरी हरी मटर आ रही है, तो ज़रूर बनाइए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो ये देखिए डेढ़ सौ ग्राम करीब मैंने पनीर लिया है और पनीर के बिल्कुल थोड़े छोटे साइज़ के ही टुकड़े कीजिए, क्योंकि जब हम चम्मच से पुलाव उठाएँ तो उसमें पनीर का छोटा टुकड़ा है, चावल भी आया साथ में, है ना। तो ये मटर लिया मैंने, एक बाउल भर के मटर ले ली है। आप अंदाज से मटर डाल सकते हैं, चाहे थोड़ी सी कम भी कर सकते हैं या थोड़ा बढ़ा के भी डाल सकते हैं मटर। और ये तीन मीडियम साइज़ के प्याज थे जिसे मैंने लंबा लंबा सा काट लिया है। और ये दो हरी मिर्च है जिसे मैंने पतला लंबा लंबा काट लिया है इसे भी। और ये अदरक लहसुन का पेस्ट है, छह सात कली लहसुन था और एक इंच अदरक का टुकड़ा था जिसे मैंने कद्दूकस कर लिया है। आप पेस्ट भी डाल सकते हैं। तो सबसे पहले क्या करते हैं, हम पनीर को थोड़ा सा तल लेंगे। मैं हल्का सा फ्राई कर लेते हैं तेल में और थोड़ा सा नमक डाल देते हैं इसमें। कढ़ाई चढ़ा दी हमने गैस पे और एक चम्मच, बड़ा चम्मच डाल दिया है तेल। अब पनीर को तेल गर्म हो गया है हमारा और पनीर को हम इसमें लाइट मतलब थोड़ा डार्क सा तल लेंगे तो वो दिखता अच्छा है अच्छा पुलाव में और खाने में टेस्ट भी बढ़ जाता है। देखिए बहुत अच्छे से सिक गया है हमारा और ये देखिए कितना बढ़िया लग रहा है। इसे निकाल लेते हैं अब हम। तो देखिए ये चावल जो है ये मैंने बासमती राइस लिया था और इसे आधा घंटे पहले पानी में भिगो के रख दिया और ये डेढ़ कटोरी लिया है मैंने इस कटोरी से। आपके पास जो भी कटोरी है कप उससे आप नाप सकते हैं। मैंने ये डेढ़ कटोरी लिया है। तो इसका पानी निकाल देते हैं और अच्छे से दो तीन पानी से मैंने धो लिया था इसे, उसके बाद भिगो दिया इसे। तो कढ़ाई में जो मैंने पनीर तला उसी के बाद हम इसमें डाल देते हैं ये काजू। तो इसी में हम डाल देते हैं ये काजू। काजू सिक गए थोड़े से, बस थोड़ा सा कलर चेंज हो जाए, ज़्यादा नहीं जलाना नहीं है उनको। और किशमिश डाल के तुरंत गैस को बंद कर देना है, किशमिश जल्दी हो जाती है। थोड़ी सी किशमिश डाल रही हूँ, आप अपनी पसंद के अनुसार ज़्यादा पसंद करते हो तो ज़्यादा डाल दीजिए। बस किशमिश हो गई है और गैस को मैंने तुरंत बंद कर दिया था इसे डाल के। किशमिश में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, डाला और हो गया। इसी पे बनाएंगे हम। हमेशा मैंने जो भी पुलाव बनाया हमेशा कुकर में बनाया, आज मैं इस कढ़ाई में बनाऊंगी पुलाव। तो थोड़ा सा तेल है इसमें और थोड़ा सा और डाल देते हैं, आधा चम्मच करीब। खड़े मसाले लिए हैं, एक चम्मच छोटा चम्मच जीरा है, आठ दस काली मिर्च है, चार लौंग है और एक ही बड़ा बड़ी इलायची डोना है, इसे मैंने तोड़ दिया है। और ये एक दालचीनी का टुकड़ा है और दो तेज पत्ते हैं, तो इन्हें डाल देते हैं इसमें। तो ये देखिए ये हो गया है जीरा और अब प्याज डाल देंगे इसमें।
प्याज को भूनना है हमको, कम से कम ये लाइट गोल्डन ब्राउन हो जाए। तो प्याज देखिए कलर चेंज हो गया है, अच्छे से भुंज गए हैं। और अब हम ये अदरक लहसुन जो मैंने कद्दूकस किया था ये डाल दिया है इसे भी। तो लहसुन अदरक को भी भूनते हुए दो मिनट हो गए और ये अब हरी मिर्च डाल देते हैं हम। थोड़ी सी वन फोर टी स्पून जो है हल्दी पाउडर है, थोड़ा सा ही डाला मैंने। और ये कश्मीरी मिर्च है एक छोटा चम्मच। तो ये देखिए अच्छे से ये भून गया है सब चीज़ हमारी, मसाले भी। और अब ये डाल देते हैं हम मटर। तो दो मिनट हमने मटर को भी अच्छे से भून लिया है। और अब ये एक चम्मच नमक डाल देते हैं और ये चावल डाल देंगे इसमें। तो बस अब चावल को आराम से ऊपर नीचे करिए। चावल हमारे भीगे हुए थे, तो अब हम इसमें अब डालते हैं पानी। तो पानी वैसे डबल डाला जाता है, लेकिन अगर चावल हमारे भीगे हुए फूले हुए थे तो थोड़ा सा तीन कटोरी से थोड़ा कम डालेंगे हम। तो ये एक कटोरी हो गया, दो कटोरी, और थोड़ा सा खाली कर दीजिए, आधी कटोरी से थोड़ा ज़्यादा है। बस ज़्यादा नहीं डालना है पानी, क्योंकि अगर आपने चावल भिगोए नहीं हो और तुरंत धो के डाल रहे हो तो आप फिर इसमें तीन कटोरी पानी डाल सकते हैं। तो अब इसमें एक छोटा चम्मच डालेंगे गरम मसाला। और ये जो है नींबू का रस है, थोड़ा सा खिले हुए बनते हैं चावल, इसमें डाल देते हैं और इसे हम ढक देंगे। लो फ्लेम कर दीजिए और इसे ढक दीजिए। तो ये देखिए उबाली आने लगे, तभी उसके बाद आप लो फ्लेम कीजिए। तो ये हल्की सी इसमें उबाली आने लगी है और इसे हम कर देंगे लो फ्लेम में और इसे ढक देंगे। तो ये देखिए दस मिनट हो चुके हैं हमें। और ये देखिए चावल को देखिए आप कितना बढ़िया है। और ये देखिए अब अभी इसमें थोड़ा टाइम और रखना है हमको। इसके ऊपर हम डालते हैं पनीर। तो पनीर को बिछा देते हैं ऐसे चारों तरफ। अब इसमें डाल देते हैं काजू और ये किशमिश भी, और इसे ढक देते हैं। बस ज़्यादा नहीं ढकना है, सिर्फ दो मिनट के लिए, और पुलाव हमारा तैयार हो जाएगा। इसको रिच फ्लेवर के लिए इसके इसमें थोड़ा सा डालेंगे घी। ये बड़ा चम्मच से आधा चम्मच घी है, इससे इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है और इसमें शाइनिंग भी आती है पुलाव में। तो बस अब ढकते हैं इसे दो मिनट के लिए।
मिनट हो चुके हैं पनीर डाले हुए हमें और ये देखिए कितना बढ़िया बन गया है, तैयार हो गया है। और इसमें डालते हैं हरा धनिया और गैस को करते हैं बंद और इसे थोड़ा सा खुला करके, आधा खुला करके थोड़ा सा पाँच मिनट ठंडा होने दीजिए, फिर इसको दीजिए सबको। तो इसे थोड़ा सा ढक दे, खोल देते हैं ऐसे और बंद कर देते हैं गैस को और थोड़ा पाँच मिनट बाद इसे हम सर्व करते हैं। प्लेटिंग करते हैं। वाह, क्या बना है, बहुत ही प्यारी प्यारी खुशबू भी आ रही है इसकी। ये देखिए, एक एक दाना खिला हुआ बना है, ये देखिए बहुत ही अच्छा बना है। इसे धीरे से ऊपर नीचे कर दीजिए, हल्का सा ऐसे ऊपर नीचे कीजिए, बिल्कुल धीरे धीरे। ये देखिए, ज़ोर से नहीं चलाना है, ऐसे हल्के से। तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट्स कीजिए और वीडियो को जल्दी से पहले लाइक ज़रूर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो फिर चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। Thanks for watching my video.